नमस्कार साथियों, मैं चंद्र प्रकाश चेलक COMPETITION ACADEMY के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। हम बात कर रहे हैं मंडी भर्ती परीक्षा के अंतर्गत भारतीय कृषि, जो कि 10 नंबरों के लिए शामिल किया गया है। इसी का हम दूसरा लेक्चर लेके आ रहे हैं आप तक, जिसका टॉपिक है। नमस्कार साथियों, मैं चंद्र प्रकाश चेलक COMPETITION ACADEMY के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। मंडी भर्ती परीक्षा के अंतर्गत भारतीय कृषि, जो कि 10 नंबर के लिए है, इस विषय से जुड़े आज हम सेकंड लेक्चर लेके आप तक आ रहे हैं, जिसमें बात करेंगे भारतीय कृषि में किस किस प्रकार के जो समस्याएं थी, उन समस्याओं के समाधान के लिए क्या क्या प्रयास किया गया, क्या क्या सुधार के लिए कदम उठाए गए, उन कदमों की, उन पहलुओं की हम चर्चा यहाँ पर करेंगे। तो बिना किसी देर के मैं यहाँ पर सीधे टॉपिक स्टार्ट करता हूँ। आइए बढ़ते हैं। तो आपने भी देखा होगा, महसूस किया होगा कि भारत में जो कृषि व्यवस्था है, इस कृषि व्यवस्था में अलग अलग प्रकार की कमियां हमने देखे। अगर आप इस लेक्चर को देख रहे हैं तो मैं चाहूंगा कि आप इससे पहले जो लेक्चर बना हुआ है उस लेक्चर को बहुत अच्छे से एक बार देखें और देखने के बाद इस सेकंड लेक्चर को देखें, ताकि आपको और अच्छे समझ में यहाँ पर आएगा। तो भारत में जो कृषि का जो समस्याएं थी, चाहे भूमि सुधार का हो, उत्पादकता में वृद्धि लाने के लिए हो, या पहले से जो हमारे भू राजस्व व्यवस्थाएं रही हैं ब्रिटिश भारत में, आपने पढ़ रखा होगा, जमींदारी प्रथा, रैतवाड़ी प्रथा, महालवाड़ी व्यवस्था आपने पढ़ रखा होगा। तो जो अलग अलग प्रकार की भू राजस्व व्यवस्थाएं थी, इन व्यवस्थाओं के तहत जो लोकल जो हमारे यहाँ कृषक थे, स्थानीय जो किसान थे, काफी हद तक उनको लॉस भी हुआ राजस्व के मामले में, पैदावार के मामले में, पैदावार हो रहा कितना अपने पास अधिकार रखेगा, इन अलग अलग प्रकार की चुनौतियां फेस यहाँ पे किसान कर रहे थे। तो फाइनली हमने देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद होता है और आजादी के बाद हमने क्या क्या कदम उठाए हैं, उन कदमों को आइए चर्चा हम शामिल यहाँ पर करते हैं। सबसे पहले आते हैं, पहला जो स्टेप जो आपको ध्यान रखना है कि भारत में कृषि सुधार के लिए तीन तरह के कदम हम देखेंगे। पहला है संस्था सुधार, दूसरा इसके बाद हम बात करेंगे वो रहेगा तकनीकी सुधार, और एक तीसरा रहेगा वो है सामान्य सुधार। तो तीन आधार पर हम चर्चा यहाँ पर करेंगे। तो पहला आधार है संस्था सुधार, या इसे हम कहते हैं भूमि सुधार के लिए सरकार ने कौन-कौन से कदम उठाया। तो यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण कदम आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। सबसे पहला यहाँ पर देखेंगे, सबसे पहला यहाँ हम देखें तो ये है मध्यस्थों का उन्मूलन। मध्यस्थ कहने मतलब यहाँ पर है कि भाई जो टैक्सेस से किसानों के पास भूमि है, उस भूमि सरकार लगान लगाएगी, तो लगान लगाने के बाद लगान को क्या किसान सीधे सरकार के जो विभाग होगा, जो कर्मचारी अधिकारी होंगे वहां लाकर जमा करेगा, या बीच में वहां पर मीडिएटर देंगे। तो मध्यस्थ कहने मतलब जैसे इसको समझ लीजिए, इसको कैसे समझेंगे, तो भारत में तीन तरह के पहले बहुत ही चर्चित भू राजस्व पद्धतियां आपने पढ़ा होगा, आपको जानकारी होगा। इन्हीं में से मैं संक्षिप्त में आपको बताना चाहूंगा, ठीक है। तो क्या था भू राजस्व, क्या था यहाँ पर? भू राजस्व की तीन पद्धतियाँ आपने पढ़ रखा होगा। इन्हीं पद्धतियों में थोड़ा संक्षिप्त आप यहाँ पर जान लीजिए। तो क्या है यहाँ पर देखते हैं। ठीक है, ब्रिटिश कालीन ब्रिटिश कालीन कालीन भू राजस्व भू राजस्व व्यवस्था। तो ये तीन तरह की व्यवस्था बहुत ही चर्चित रहा है, आपके भारतीय इतिहास और भारतीय अर्थव्यवस्था का हिस्सा है। निश्चित रूप से मैं समझता हूँ आपने इसके बारे में पढ़ रखा होगा। तो इनमें से पहला जो है, जो कहलाता है जमींदारी व्यवस्था। जमींदारी का मतलब है जो जमींदार होगा, जमींदारी व्यवस्था, तो इसमें जो एक निर्धारित एरिया में जितने भी भूमि होगा उस भूमि का एक मुखिया बनाते थे जिसको बोलते हैं जमींदार। तो भाई इसमें जितने गांव आएंगे, जितने यहाँ पे जो है गांव आएंगे, उन गांव के किसान होंगे, उन किसानों क्या करेंगे, तो ये टैक्स किसको देंगे, कर पटाएंगे, टैक्स देंगे इनको, तो जमींदार को देंगे। किसको देंगे? जमींदार को देंगे। और जमींदार को टैक्स लेने का अधिकार किसको दिया गया है? अंग्रेजों ने दिया है। इनको टैक्स लेने का अधिकार किसको, किसने दिया? तो इनको अधिकार दिया किसने? अंग्रेजों ने इनको अधिकार दिए हैं। ठीक है, अंग्रेजों ने अधिकार दिए हैं। तो अंग्रेज जब अधिकार देंगे तो कुछ उसमें नियम बनाएंगे, कितना टैक्स वसूल कर सकता है, कितना खुद रखेगा, कितना हमको देना है। तो यहां बोला गया, इस व्यवस्था में बोला गया कि जो जमींदार है इनको बोला गया ग्यारह बटे ग्यारह का नियम फॉलो करना है। ग्यारह बटे ग्यारह का, ग्यारह बटे ग्यारह का नियम फॉलो करना है। यानी कि कहने का मतलब है इस पूरे एरिया के जो किसान होंगे, इन एरियाज के जो कितने जितने किसान हैं उनसे जमींदार क्या करेगा, टैक्स लेगा। फाइनली मान लीजिए इन पूरे गांव के लिए तय किया गया ग्यारह सौ, अंग्रेजों ने तय किया कि भाई इस गांव से जितने भी किसान हैं उन किसानों से आपको ग्यारह सौ टैक्स लेना है, एग्जाम्पल के लिए समझने के लिए। तो ग्यारह सौ टैक्स लेना है इस गांव से, किसको? जमींदार को लेना है। तो भैया इन्होंने बोला कि इस ग्यारह बटे ग्यारह में से क्या होगा, तो दस बटे ग्यारह अंग्रेज को देना है, हमको देना है, आपको अंग्रेजों को देना है। फिर एक बटे क्या है, एक बटे ग्यारह क्या करेंगे, एक बटे ग्यारह आप स्वयं यानी जमींदार रखेगा। तो उसके हिसाब से यहां पर एक हजार कौन रखेगा, एक हजार यहाँ पे रखेगा कौन, अंग्रेज रखेगा। और सौ रुपया कौन रखेगा, यहाँ पे जमींदार को मिलता था इस व्यवस्था में। ठीक, जमींदारी व्यवस्था। तो गांव के गांव जितना उस एरिया होगा, उस गांव में जितने किसान होंगे उसको टैक्स कलेक्ट करने का, एकत्र करने का अधिकार था इसको जमींदार को था। नियम बनाया गया था ग्यारह बटे ग्यारह का, जो राशि तय किया जाएगा उसका दसवां, पूरा दस हिस्सा किसको देंगे, अंग्रेज को देंगे, और एक हिस्सा कौन रखेगा, जमींदार रखेगा। तो एक, एक टाइम ऐसा आया, एक टाइम ऐसा आया कि यहां पर जो जमींदार था जितना दस गुना जो अंग्रेजों को देता था उससे कहीं ज्यादा जो है टैक्स वसूल करके वो खुद अपने पास रखता था। और इससे क्या हुआ, अंग्रेजों एक टाइम बाद लगा कि भाई इससे तो जमींदार की स्थिति काफी बेहतर हो रहा है, आर्थिक सुदृढ़ता आ रही है और हमको लॉस यहाँ पे हो रहा है। तो अलग अलग क्षेत्रों में जो है इसको सभी जगह पे लागू नहीं किया गया है। दूसरे क्षेत्र था जहां पे ब्रिटिश भारत था, वहां पर दूसरे कॉन्सेप्ट आता है, उसे हम कहते हैं रैयतवाड़ी व्यवस्था।
उसे हम कहते हैं रैयतवाड़ी व्यवस्था कहते हैं। तो सेकंड आता है जी, ध्यान रखना, उसका नाम है रैयत। रैयत का मतलब है किसान, जो भूमि में कार्य करता है उसको बोलते हैं रैयत। तो रैयतवाड़ी व्यवस्था, ठीक है, रैयतवाड़ी व्यवस्था यहाँ पे आता है, सेकंड नंबर पे आता है ये, ध्यान रखना है आपको जो है। तो पहला हमने बात की क्या है, तो भैया पहला है वो जमींदारी व्यवस्था। इसका कुछ अन्य नाम है, इसके अन्य नाम क्या है, तो इसी के लिए वर्ड आता है, ध्यान रखना, उसको हम बोलते हैं स्थायी बंदोबस्त भी कहते हैं। इसके लिए एक और है नाम है, ध्यान रखना, इसको स्थायी बंदोबस्त भी इसे कहा जाता है, ठीक है। तो इसका दूसरा नाम भी है स्थायी बंदोबस्त, स्थायी बंदोबस्त, ठीक। फिर एक और नाम है इसका जो है इस्तमरारी, इस्तमरारी व्यवस्था, इस्तमरारी व्यवस्था, ठीक। तो यहाँ पर भैया टैक्स कौन ले रहा है, अंग्रेज टैक्स लगा रहे हैं, ले रहे हैं कौन, अंग्रेज ले रहे हैं। लेकिन अंग्रेज को टैक्स मिले किनके माध्यम से, जमींदार के माध्यम से। तो जमींदार कौन है, मध्यस्थ है, मीडिएटर है ना, ये ध्यान रखना। तो यही पॉइंट क्या लिखे वहां पर हम लिखे थे, तो वहां पर हमने देखे थे, देखो मध्यस्थों का उन्मूलन, पहला क्या था, मध्यस्थों का उन्मूलन। तो जो भी मीडिएटर रोल प्ले करते हैं उनका आजादी के बाद हमने किए थे, क्या किए थे, उनका उन्मूलन किया गया, उनके इन कार्यों को यहाँ पर रोका गया। अब बात ही कर रहे हैं तो रैयतवाड़ी को भी जान लीजिए। तो यहाँ पर रैयतवाड़ी में क्या था, ध्यान रखना है, तो जिन किसानों के पास अपना स्वयं का भूमि था, जिन किसानों के पास अपना स्वयं का भूमि था, किसानों के पास ऐसे किसान जिनके पास स्वयं क्या है, स्वयं का भूमि है, तो भूमि रहेगा तो उसके पास क्या अधिकार पत्र रहेगा, कुछ दस्तावेज रहेगा, अधिकार पत्र रहेगा भूमि के संबंध में। लेकिन जो क्या है, जो काश्त हैं, जो काश्तकार हैं, काश्तकार हैं यानी कि जो ऐसे रैयत हैं जिनके पास खुद का भूमि नहीं है, वो पट्टे पर ले गए दूसरे भूमि क्या करते हैं, काम करते हैं, तो उनको भी यहाँ पर क्या दिया गया, अंग्रेजों ने उनको पट्टा दिया। अंग्रेजों ने डायरेक्ट क्या है, उस भूमि के उनको पट्टा दिया, उस भूमि में काम करने उनको डायरेक्ट अधिकार दे दिया गया। और इन लोगों को बोला गया जिनका खुद का भूमि उनके उनको भी, और जिनको पट्टा दिया उनको भी, कि आप जो है अब जमींदार को आपको टैक्स नहीं देना है, आपको जमींदार को टैक्स नहीं देना है, बल्कि डायरेक्ट क्या है, ब्रिटिश अधिकारियों के पास आके आप पैसा क्या करेंगे, टैक्स आपको जमा करना होगा। तो ये कॉन्सेप्ट कहलाता है रैयतवाड़ी व्यवस्था यहाँ पर कहलाती है, जहां पर जमींदार को नहीं देना है आपको, किसको देना है, सीधा आप जो ब्रिटिश अधिकारियों के पास आके पैसा जमा करेंगे। फिर तीसरी जो व्यवस्था आया, जो तीसरा जो व्यवस्था यहाँ पर आता है उसको हम बोलते हैं, ध्यान रखना यहाँ पर महालवाड़ी व्यवस्था, महालवाड़ी व्यवस्था, ठीक है, महालवाड़ी व्यवस्था। अब इसमें क्या कहा गया, एक पूरे गांव को, एक पूरे गांव को, गांव को एक इकाई माना गया। क्या माना गया, एक इकाई यहाँ पर माना गया। और इसके जो मुखिया होगा, जो मुखिया होगा उसे कहा गया है कि आप पूरे गांव के क्या करेंगे, टैक्स को आप जो है लाकर हमारे पास जमा करेंगे। तो ये तीन तरह के हमको भू राजस्व व्यवस्था देखने को यहाँ पर मिलती है। तो कहने मतलब यहाँ पे ध्यान रखना जो है, तो यहाँ पर जमींदार हो गया, यहाँ पर जो मुखिया हो गया, तो ये जो बीच में आ रहे हैं और सरकार के जो तत्कालीन जो ब्रिटिश गवर्नमेंट था उसके टैक्स वसूल करने उनको जो है क्या है, जमा करते थे। तो ऐसे जितने मीडिएटर थे, मध्यस्थ थे, इनको जब देश आजाद हुआ तो हमने इनके क्या किए, इनका हमने उन्मूलन उन्मूलन किए कि इनके कार्यों को हमने रोक लगा दिए। अब भारत सरकार डायरेक्ट क्या करेगा, उनसे लगान वसूल करेगा, अपने संस्थाओं के माध्यम से वसूल यहाँ पर करेगा। तो पहला बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखना। और यहाँ पर जो एक वर्ड आता है बिचौलिया आता है, ठीक है, एक वर्ड आता है बिचौलिया, उसको भी जान लीजिएगा। तो सवाल पूछ देता है कि भारत में बिचौलियों का अंत जो है सबसे पहले कहाँ पर किया गया था, तो ये मद्रास जो प्रांत था, ध्यान रखना, यहाँ पर सबसे पहली बार किया गया था। तो एक फैक्ट है, इनको यहाँ पर लिख लेंगे, क्या फैक्ट है, तो भारत में बिचौलियों के अंत की शुरुआत 1948 में हुआ और उन्नीस सौ बहत्तर तक, कहाँ से देखें तो इसको याद रखना मद्रास, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ मैं। तो भारत में 1948 में, 1948 में 1948 में बिचौलियों का अंत किया गया, जो बीच में मीडिएटर रोल प्ले करते हैं, बिचौलिया या मध्यस्थ, बिचौलियों का अंत, ठीक, बिचौलियों। तो भारत में प्रथम ना प्रथम बार, प्रथम बार भारत में प्रथम बार बिचौलियों का अंत की, बिचौलियों की अंत की शुरुआत हुई, शुरुआत होती है 1948 में। तो ये याद रखना है। और कब तक, 1972 तक, उन्नीस सौ बहत्तर तक पूर्णतः समाप्त कर दिया गया, पूर्णतः समाप्त कर दिया गया, ठीक। तो दो फैक्ट यहाँ पे ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। शुरुआत पूछे 1948 लेना है और पूर्णतः इसको समाप्त कर दिया गया तो उन्नीस सौ बहत्तर लेना है। तो पहला कोई प्रांत पूछेगा मद्रास को आपको आंसर यहाँ पर लेना है, क्लियर है। फिर वही बात देखो, अब उसके अंदर क्या आ गया, जमींदारी प्रथा उन्मूलन। जमींदारी जो प्रथा में बात की ना अभी कि जमींदार क्या करते थे, टैक्स वसूल करते थे और अंग्रेजों को देते थे। तो भाई अब तो अंग्रेज रहे नहीं, देश क्या हो गया, आजाद हो चुका है। तो अब हम क्या है, हम इस व्यवस्था को क्या कर दिए, प्रतिबंध यहाँ पर लगा दिए। फिर आता है जी लगान का नियमन। लगान का नियमन का मतलब होता है जब देश आजाद हुआ तो पहले ये तय करना था भाई कितने लोग हैं जिनके पास ज्यादा भूमि है, किन के पास कम भूमि है, बहुत कम भूमि है, कितने ऐसे भूमिहीन हैं। तो इनको डाटा हमको चाहिए था, भारत सरकार डाटा चाहिए था। और जब डाटा हमको मिल जाएगा तो भाई हम उसे भूमि के हिसाब से उन पर कितना टैक्स लगाएं, ये तय करना था। तो लगान का नियमन कहने का मतलब है कि भाई किस व्यक्ति के पास कितना भूमि है और क्या उसे क्षमता है, क्या उस पर टैक्स दे सकता है क्या, इन बातों को ध्यान में रखते हुए नए सिरे से हमने टैक्स व्यवस्था हमने वहां बनाते हैं, जो है नॉर्मल बहुत चार बहुत ही ना, नाम मात्र टैक्स वहां पे जोड़ते हैं, उससे कहते हैं लगान का नियमन। ठीक है, मान लो अंग्रेज जिस भूमि पर मान लो आठ रुपए लेते थे, मान लीजिए, ठीक है, हमने उसको क्या है दो रुपए किए, एक रुपए किए, ठीक है। आपने गांव में सुना होगा भरना पटाने जा रहे हैं, भरना पटाने जा रहे हैं, ठीक। तो देखना आपका जो आपके घर में मान लो चार एकड़ भूमि होगा, आठ एकड़ होगा, तो इसके लिए बहुत ज्यादा पैसे की आवश्यकता आपको नहीं पड़ता, बहुत नॉमिनल आपको चार्जेस कोटवार के माध्यम से सूचना दी जाती है कि भरना पटाना इस डेट से इस डेट तक। तो आपके पिताजी होंगे, घर के जो मुखिया होंगे, वो वहां पर जो है जाते हैं और बहुत नॉमिनल चार्जेस जमा करके आते हैं।
क्लियर है? तो यहाँ पे लगान के नियमन का मतलब होता है जो पहले लगान बहुत ज़्यादा लगता था, उन लगानों के लगाने का पर्पज जो है क्या सही है कि नहीं है, क्या लगाया जो पहले जा रहा था क्या वाजिब था कि नहीं था, इन बातों को ध्यान में रखते हुए नए सिरे से किसानों के भूमि के हिसाब से उन पर लगान यहाँ पर लगाए गए, इसे कहते हैं लगान का नियमन। फिर आता है चकबंदी। दो वर्ड आ रहे हैं ध्यान रखना यहाँ पर, एक वर्ड ध्यान रखना चकबंदी और दूसरा है हदबंदी। तो दोनों को जान लीजिए, बेसिकली से पूछता है कि दोनों अंतर क्या है। तो एक है चक, तो किसानों जो भूमि था, ठीक है, ध्यान रखना यहाँ पर जो है किसानों का जो भूमि था, यहाँ लिख देते हैं इसको अच्छे से समझ में आएगा आपको। तो यहाँ आता है पहला है चकबंदी, चकबंदी, और दूसरा यहाँ पर है हदबंदी, हदबंदी, हदबंदी। तो चक का मतलब है जो किसानों की भूमि इधर उधर बिखरे हुए था, किसका? किसानों की भूमि, किसानों की भूमि जो इधर उधर बिखरे हुए थे, किसानों की भूमि जो क्या है बिखरे हुए थे, बिखरे हुए थे, उनको एक ही जगह पर बिखरे हुए हुए थे हुए थे उनको उनको एक ही जगह में, एक ही ही जगह में जगह में लाने की, लाने लाने का जो प्रयास किया गया था उसे कहते हैं चकबंदी। ठीक है, या भूमि का अदला बदली कह सकते हैं, ठीक है, भूमि का अदला बदली भी कह सकते हैं। मान लीजिए ए नाम का व्यक्ति है, इसका भूमि मान लो ये मतलब ए नाम का व्यक्ति है, उसका भूमि यहाँ पर है, ठीक है, उसका एक भूमि ध्यान रखना यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या मान लीजिए बीच में एक किलोमीटर का या जो भी डिस्टेंस है, तो यहाँ पर डिस्टेंस होगा तो क्या करेगा जो है, तो यहाँ पर मान लो बी नाम का व्यक्ति भी है, उस समय यहाँ पर है, और यहाँ पर क्या है उसके इसके जो ये वाला ए वाला हो गया, फिर क्या हो इधर बी ले लो, ठीक है, इधर भी क्या है बी। तो यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर क्या है इसका भूमि है ऐसे, तो ए बी है दोनों है, ए बी यहाँ पर भी है। तो ए को लगता है भाई अगर मान लीजिए अगर ये जो भूमि है एक भूमि है, ठीक, ये वाला भूमि है, अगर इस भूमि के भूमि है, अगर मान लो जो ये वाला भूमि भूमि जो बी वाला भूमि है ये भी ए को मिल जाता है, ये भी ए वाला हो गया, देखो ये वाला भी ए का है, और मान लीजिए जो बी ये वाला भूमि किसका है, बी का है, ये किसका है जी, बी का है ना, ये वाला बी का है। तो मान लीजिए ए को लगता है कि मैं मेरा ये भूमि मैं रखूँगा रखूँगा और बी वाले की भूमि को मैं अपने मिला लेता हूँ, तो मेरा चक जो है क्या होगा, बड़ा हो जाएगा। चकबंदी मतलब अपने चक क्या है, मतलब जो भूमि का आकार है जो था क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। कब होगा, तो अगर ए बोलता है भाई कि बी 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 बोलता है कि भाई तुम्हारा देख ये वाला जो भूमि तुम्हारा है, देखो ये वाला भूमि मुझे दे दो, ये मुझे दे दो, ये वाला भूमि मुझे दे दो, और तुम मेरा जो भूमि यहाँ पर है उसको तुम रख लो जो है यहाँ पर, तो तुम्हारा क्या है ये बी वाला, ये भी तुम्हारा बी हो जाएगा, ये ए वाला है ये भी ए हो जाएगा। तो भूमि की अदला बदली भी इसे कहते हैं, ध्यान रखना। और ये क्या होगा, पारस्परिक सामंजस्य ऐसा किया जा सकता था कि भाई आपका चक और मेरा चक क्या होगा, एक जगह होगा तो हमारा भूमि का आकार बड़ा हो सकता है, आसानी से हम कृषि कर सकते हैं, उसका मैनेजमेंट कर सकते हैं, प्रबंधन कर सकते हैं, कृषि का रकबा क्या होगा, बड़ा हो जाएगा। तो ये पारस्परिक जो है क्या है, सामंजस्य से, समझौता से यहाँ पर भूमि का जो है चक बनाने के लिए स्टार्ट किए थे, चकबंदी प्रथम ने स्टार्ट किए थे, भारत सरकार के माध्यम से, रेगुलेशन के माध्यम से चलाया गया था, लेकिन हम पूर्णतः हमको सफलता नहीं मिला। क्यों? क्योंकि हर किसान यहाँ पे तैयार नहीं होता था, किसानों की भूमि अलग अलग थे, अलग अलग आकार का था जो है, कई उपजाऊ थे, कई कई कम उपजाऊ थे, तो ऐसे बहुत सारे कारण रहा जिससे पूर्णतः सफलता तो नहीं मिला, लेकिन सरकार ने प्रयास कर रहा था कि भूमि जो छोटे छोटे टुकड़े हैं जो बढ़ गए हैं और इससे अच्छे से कृषि नहीं हो पा रहा है, तो उनको एक बड़ा मंच दिया जाए ताकि उनका भूमि जो रकबा है उसका विस्तार क्या हो, बड़ा हो सके जो है। ठीक, हदबंदी क्या है? हद का मतलब होता है सीमा। आप भूमि का भूमि का कितना कितना सीमा, कितना एकड़ भूभाग, भूमि का कितना सीमा रख सकते हैं, रख सकते हैं, ये तय करने के लिए बनाया गया था आपका हदबंदी कानून लाया गया था। एक व्यक्ति के पास कितना भूमि होना चाहिए इसको ध्यान में रखते हुए हदबंदी कानून भी लाया गया था, लेकिन ये भी पूर्णतः सफलता हमको नहीं मिला। जैसे कानून बनना चालू हुआ, एग्जीक्यूशन के बाद स्टार्ट हुआ, तो लोगों ने अपने भूमि पर परिवार का नाम बांट दिया, नौकर नौकरानी के नाम पर भी चढ़ाना चालू कर दिया, ताकि भूमि क्या है दूसरे को देना यहाँ पर या सरकार को देना यहाँ पर ना पड़े जो है। ठीक, तो एक है चकबंदी, दूसरा है हदबंदी। तो चक का मतलब होता है कि भूमि के आकार को बड़ा करने के लिए, रकबा बढ़ाने के लिए किसान अगर पारस्परिक सामंजस्य बनता है, सहयोग बनता है, तो अपने भूमि दूसरे किसान से अदला बदली कर सकते हैं, तैयार होंगे। दो किसान आपस में तैयार हो जाते हैं, तो जो मान लीजिए एक किसान की भूमि कम था, बी किसान की भूमि ज्यादा था, तो जितना एक्स्ट्रा रहेगा उसके लिए पैसा वहां लेन देन करके उसमें समझौता के माध्यम से एक्सचेंज यहाँ पर करते थे। ठीक, हदबंदी में कि एक व्यक्ति कितना भूमि, एक व्यक्ति कितना भूमि कृषि भूमि रख सकता है, उस सीमा का निर्धारण करने के लाया गया था, परंतु हमको सफलता यहाँ पर नहीं मिला। नेक्स्ट आते हैं, अगला हम देखें यहाँ पर, नेक्स्ट यहाँ पर देखिए भूमि की उच्चतम सीमा का निर्धारण क्या है, हदबंदी है। फिर आता है सहकारी खेती क्या है। सहकारी खेती का मतलब होता है ध्यान रखना कि अगर मान लीजिए एक क्षेत्र विशेष किसान क्या है, छोटे छोटे भूमि उनके पास आधा एकड़ है, कुछ डिसमिल है, कुछ एकड़ है, ठीक है, मतलब बहुत ही ज्यादा उनके पास भूमि का रकबा नहीं है, छोटे छोटे टुकड़े में उनके पास क्या है, भूमि का हिस्सा है। तो क्यों ना हम क्या करें, तो ऐसे जो किसान थे उनके भूमि को हम क्या करें, एक साथ मिलाकर, मान लीजिए एक किसान है, ऐसा आकार है, किसी ऐसा आकार है, ठीक है, किसी इतना ही है, ऐसा फैलाव उसका है, तो एक साथ समूहबद्ध सारे किसान जो है आपस में समझौता करके, सारे किसान आपस में समझौता करें, मान लो आठ है, दस लोग, दस किसान है, तो सारे भूमि का एक साथ क्या करेंगे हम, एक ही रकबा हम उसको बना दें, एक ही रकबा हम उसको बना दें और पारस्परिक समझौता के माध्यम से एक ही फसल को हम सारे भूमि में लगाएं, और जो भी उत्पादन होगा तो जितना उसका रकबा होगा, क्षेत्रफल उस किसान का हिस्सा होगा, उतना हम उत्पादन की बात क्या करेंगे, बांटेंगे। इससे कहते हैं सहकारी खेती कहते हैं, आपस में मिलजुल कर, ठीक है, एक ही भूमि क्या है, रकबा बनाना उसको है, ठीक है छोटे छोटे किसानों के पास भूमि है, उसको एक एरिया बनाना, बड़ा दायरा उसको बनाना और उसमें एक साथ एक ही फ़सल बुआई करना, उत्पादन होने के बाद जितना भूमि पर किसान का हिस्सा होगा उतना डिस्ट्रीब्यूट करना सहकारी खेती है। लेकिन ये उतना आसान है जितना हम इसको समझ पा रहे हैं। लोग अपने भूमि का हिस्सा, भाई मेरा भूमि छोटा था, बड़ा था, बाद में काफ़ी ऐसे विवाद भी उत्पन्न यहाँ पर होता है कि भाई अगर भूमि में अपने दायरा को, अपने जो मेड़ होता है, पार होता है, उसको मैं हटा दूँगा तो बाद में कम ज़्यादा ना हो जाए, ऐसी भी दिक्कतें यहाँ पर होती रही है। लेकिन काफ़ी कारगर है, अगर किसान तैयार होते हैं, आपसे सामंजस्य यदि वहाँ पर काम होता है तो काफ़ी बेहतर यहाँ पर माना जा सकता है। तो ये था आपका संस्था सुधार। अब आते हैं जी नेक्स्ट, आइए यहाँ पर जो बात करते हैं वो हमारा आएगा जो है तकनीकी सुधार। तकनीकी सुधार का भारत में कृषि सुधार में इसका क्या महत्व है? तो महत्व ये है कि इस सुधार के माध्यम से, इस सुधार के माध्यम से भारत के जो कृषि भूमि है उसकी उत्पादकता को, उसके पैदावार को बढ़ाना इसका मुख्य पर्पस रहा। किसानों द्वारा जो भूमि में जो हम पैदावार लेंगे तो पैदावार कैसे बढ़े उसको ध्यान में रखते हुए भारत में तकनीकी सुधार का कार्यक्रम यहाँ पर शुरुआत यहाँ पर किया गया। तो क्या था इसमें? पहला था कृषि का आधुनिकीकरण। कृषि का आधुनिकीकरण का मतलब होता है, ध्यान रखना, जो हम हमारा जो कृषि होता है वो क्या कैसा कृषि होता है? परंपरागत कृषि होता है। क्या होता है? परंपरागत। ठीक है, आपके पिताजी ने, दादाजी ने परंपरा, परंपरागत, ठीक, परंपरागत कृषि होता है, यानी कि हमारे परदादा ने, दादा ने, पिताजी ने जो कृषि करते आ रहे थे उसी कृषि तौर तरीके को अभी भी हम करेंगे। पहला कृषि। दूसरा होता है भी निर्वाह कृषि। भाई हमारी इतनी हमारे पास इनकम नहीं है, इतना हमारे पास इनकम नहीं है कि हम क्या कर सके, हम वाणिज्यिक कृषि कर सके, बागवानी कृषि कर सके, हम जो है, ठीक है, या व्यावसायिक कृषि कर सके। तो हम क्या करते हैं, अपनी आवश्यकता पूर्ति हो जाए, हमारे खाद्यान्न आवश्यकता पूर्ति हो जाए, केवल इस मंशा से हम कृषि करते हैं तो उसे कहते हैं निर्वाह कृषि कहते हैं। और अधिकांश जो किसान भारत क्या कृषि करता है, निर्वाह कृषि करता है, अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए कृषि करता है, ना कि लाभ के लिए कृषि करे, फायदे के कृषि करे बड़े स्तर पर। तो ऐसा नहीं कि किसान नहीं करता, किसान करता है, लेकिन जो अधिकांश जब हम किसान के देखते हैं, बात करते हैं, तो वहाँ पर निर्वाह कृषि या परंपरागत कृषि हमको देखने को यहाँ पर मिलता है। अब इन्हीं कृषि को, इन कृषि जो विस्तार था, कौन सा, परंपरागत कृषि और दूसरा निर्वाह कृषि, इन कृषि के स्थान पर अब हम क्या करें, थोड़ा सा हम वाणिज्यिक कृषि करें, ठीक है, और उस वाणिज्यिक कृषि के माध्यम से वाणिज्यिक कृषि तो हम करें करेंगे, साथ साथ उन्नत किस्म बीज, बीज का प्रयोग करना है। क्या करना है, उन्नत किस्म के बीज का प्रयोग करें, रासायनिक खाद का इस्तेमाल करें, कीटनाशक का इस्तेमाल करें, और साथ साथ गोबर से निर्मित जो वर्मी कंपोस्ट होता है उनका भी हम इस्तेमाल करें। तो कहने कहना कृषि का जो पैटर्न चलते आ रहा था, अब उसमें वर्तमान मांग के हिसाब से हम सुधार करें, ये बिंदु इसमें शामिल है कृषि के आधुनिकीकरण में। क्लियर है?
फिर आता है अधिक उपज देने वाली, सेकंड था पहला हो गया, दूसरा अधिक उपज देने वाली बीजों का प्रयोग। तो भाई इसके अगर हम बात करते हैं, अब हम हरित क्रांति की बात करते हैं तो हरित क्रांति के दौर में क्या हुआ? हरित क्रांति के दौर में हमने उन्नत किस्म के बीज जो बौने प्रजाति थे उनको लेके आए थे, पिछले क्लास में चर्चा कर चुके हैं इसके बारे में। तो भारत में जो हरित क्रांति है बार बार रिपीट हो रहा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान रखना। हरित क्रांति 1966 67 दौरान चलाया गया था और इसमें कोई पंचवर्षीय योजना नहीं चल रहा था। पहली बात तो इस समय हमने दो प्रजाति हमने इस्तेमाल किए थे, एक है गेहूं के लिए, चर्चा हो चुका है, दूसरा है चावल के लिए। तो यहाँ पर हमने इन जो फसल, दो महत्वपूर्ण फसल है, बम्फर उत्पादन था यहाँ पर, बम्फर जो उत्पादन हुआ था, ठीक है, बम्फर पैदा प्रोडक्शन हुआ था, किसका हुआ था? प्रोडक्शन हुआ था आपका गेहूं हुआ था। तो इसके लिए हम कुछ प्रजाति इस्तेमाल किए थे, क्या क्या, जैसे रोजो हो गया, रोजो, लरेमा, लरेमा, फिर सोनारा चौसठ। तो ये उन्नत किस्म प्रजाति था जिसको डेवलप किया गया था, ध्यान रखना, जो इसके जनक है नॉर्मन बोरलॉग है, उनके निर्देशन में तैयार किया गया था। वहीं पर जो चावल था उसका क्या था, ताइचुंग, उसका था ताई, ताइचुंग नाम का जो प्रजाति है उसको हमने इस्तेमाल किए थे बुआई करने के लिए। तो ये क्या है जी, उन्नत किस्म के क्या है, फसलें हैं जिनको लैब के माध्यम से प्रॉपर वैज्ञानिक तरीकों से तैयार किया जाता है, इसको जो है लैब में तैयार किया जाता है। तो वैसे ही ध्यान रखना, अब हम जो क्या कर रहे हैं यहाँ पर, तो हमारी आवश्यकता क्या है, आवश्यकता है उन्नत किस्म के बीजों का प्रयोग करें ताकि ज्यादा पैदावार हो सके, रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या हो, ज्यादा हो सके। तो हमको यहाँ पे आवश्यकता थी कि ऐसे संगठन की आवश्यकता था जो राष्ट्रीय बीज निगम के रूप में काम करे और राज्य स्तर पर भी क्या है, इसके लिए भी अलग से निगम यहाँ बनाया जा सके। तो लगभग उन्नीस सौ, लगभग उन्नीस सौ तिरसठ में राष्ट्रीय बीज निगम, इस पर फैक्ट क्या आ रहा है, तो भारत में इसके लिए फैक्ट आ रहा है, ध्यान रखना। तो इसके लिए भारत में आता है, हमने एक संगठन बनाते हैं, उसका नाम है राष्ट्रीय बीज निगम। तो इसको ध्यान रखना बहुत महत्वपूर्ण है। क्या, राष्ट्रीय, राष्ट्रीय बीज सीड बीज निगम स्थापित किया गया था, कब, उन्नीस सौ तिरसठ में स्थापित किया गया। और इनका पर्पस क्या था, इसका पर्पस था कि भाई बीज ऐसे उन्नत बीज तैयार करें और कितना मात्रा में अवेलेबल है हमारे पास, ये सुनिश्चित करना इसका मुख्य उद्देश्य था। तो ध्यान रखना, पूछता है राष्ट्रीय बीज निगम, भारत के लिए राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना कब किया गया था, उन्नीस सौ तिरसठ में किया गया था। इस फैक्ट को याद रखना। तो कंटेंट जो आप देख रहे हैं, पीपीटी में देख रहे हैं, स्क्रीन पर देख रहे हैं, बहुत कम लग रहा है, लेकिन हम अंदर जब उसके अंदर घुस के बात कर रहे हैं तो काफी डिटेल आपको फैक्ट यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे आप। नेक्स्ट आता है रासायनिक खाद का प्रयोग करें।
तो रासायनिक खाद ही बस नहीं, रासायनिक खाद के साथ जो है आवश्यकता अनुरूप जो है इको फ्रेंडली बनाए रखने के लिए हम क्या करें, वर्मी कंपोस्ट भी इस्तेमाल करें, गोबर खाद का भी हम इस्तेमाल करें, ठीक है। तो उन तरीकों का भी हमको इस्तेमाल करना है जिससे कि उस क्षेत्र में उर्वरता, मिट्टी की उर्वरता है, पैदावार है, वो भी वहां पर बनी रहे। फिर है फसल संरक्षण के लिए कीटनाशक दवाइयों का प्रयोग करना, ठीक, ये भी ठीक है। फिर वैज्ञानिक खेती प्रबंधन, तो खेतों का जो है किस प्रकार से, ठीक है, खेतों में हम क्या कर रहे हैं, बुआई कर रहे हैं, फसलों को ले रहे हैं, उस वक्त फसल जब हम काट देते हैं तो काटने के बाद जो शेष मात्रा बच जाता है फसल का, या डंठल जो बच जाता है, तो उसको हम कैसे जलाएं। आपने देखा होगा दिल्ली क्षेत्र में आप बात करते हैं तो पंजाब हरियाणा है, ठीक है, उत्तर प्रदेश कुछ भाग है, वहां पर पराली जलाने से फसलों के जो डंठल होता है, छूटा वाला भाग होता है, रह जाता भाग है, उसको जलाने से काफी ज्यादा वायु प्रदूषण होता है और दिल्ली में काफी ज्यादा वायु प्रदूषण इसका प्रभाव देखने हमको मिलता है। तो ऐसे कैसे हम उसको मैनेज करें, किस तरीके से उसको हम क्या करें, उसको जलाएं या उसको हम समाप्त करें, तो उसके लिए वैज्ञानिक खेती प्रबंधन भी होना चाहिए, पराली जलाने के लिए हो या फिर कंप्लीट कृषि कार्य के लिए हो सकते हैं। तो उन टेक्नोलॉजी को, उस मैनेजमेंट को भी आपको शामिल करना होगा, जिससे क्या हो गया है, कृषि प्रबंधन हो जाए, पैदावार भी यहाँ पर बढ़े। फिर एक खेती का यंत्रित साधन, तो भाई खेतों में ऐसे कौन कौन से साधन हैं जो बहुत उपयोगी है। ट्रैक्टर हो सकता है, थ्रेसर हो सकता है, हार्वेस्टर हो सकता है, कृषि उपकरण हो सकते हैं, ठीक। तो उन सारे यंत्रित साधन को जो है किसान ज्यादा से ज्यादा इसको प्राप्त कर सके, अपने आर्थिक स्थिति के हिसाब से प्राप्त कर सके, उनके लिए सरकार क्या दे, अनुदान दे। यहाँ पर सरकार हम क्या दे, ग्रांट्स दे, ताकि किसान उसको अपने खेती किसान उसको इस्तेमाल में ला सके, उपयोग कर सके, जिससे कि उसको कृषि कार्य में सहायता हो, उससे पैदावार में उसको फायदा हो सके। तो इन तरीकों को यहाँ पर तकनीकी सुधार के रूप में हमने अपनाए, ये ध्यान रखना है। फिर आता है जी, इसके बाद देखें अन्य सामान्य सुधार क्या थे। तो सिंचाई सुविधाओं का विस्तार करना, सिंचाई सुविधाओं का विस्तार करना। अब आपको जानकारी होगा, अगर जानकारी है तो मुझे बताइए, भारत में सिंचाई परियोजनाओं को उनके हेक्टेयर के हिसाब से, उनके क्षेत्रफल के हिसाब से कितने वर्गों में बांटा जाता है? तो आपने अगर पढ़ रखा होगा या जानकारी होगा तो बिल्कुल कमेंट करके मुझे बताइए, वीडियो कैसा लग रहा है ये भी बताइए, और अगर कुछ सकारात्मक सुझाव है वो भी मुझे बता सकते हैं। बिल्कुल आपके अनुरूप, आपके समझ के अनुरूप जो कक्षाएं आयोजित होगा, इसकी मैं आपको गारंटी यहां पर देता हूं। तो कितने प्रकार के सिंचाई परियोजनाएं हमारे यहाँ चलता है क्षेत्रफल के हिसाब से, तो ध्यान रखना है, योजना आयोग जो अब क्या बन गया है, योजना आयोग पहले काम करता था, योजना आयोग पहले काम करता था, अब योजना आयोग के स्थान पर हमने क्या बनाए हैं, नीति आयोग आ गया। नीति आयोग आ गया कब, 1 जनवरी 2015 को।
सॉरी एक जनवरी 2015, सॉरी 2015, ठीक है। तो एक जनवरी 2015 को हमने नीति आयोग स्टेब्लिश कर दिया किस जगह में, योजना आयोग पीसी के जगह पे। पहली बात तो जो योजना आयोग था, पहले जो योजना आयोग था ध्यान रखना, इस योजना आयोग ने, ठीक है, इस योजना आयोग ने क्या किया था, क्षेत्रफल के हिसाब से सिंचाई परियोजनाओं को, सिंचाई सिंचाई परियोजनाओं को, परियोजनाओं को क्षेत्रफल के हिसाब से तीन प्रकार से बांटते हैं। क्षेत्रफल के हिसाब से, ठीक, कितने क्षेत्रों में, तीन अलग अलग प्रकार में बांटते हैं। जो पहला जो प्रकार है ध्यान रखना, इसे हम कहते हैं वृहद सिंचाई परियोजनाएँ, वृहद, मध्यम और लघु। तो वृहद, वृहद, मध्यम, ठीक है, तो क्या हो गया, वृहद हो गया, मध्यम हो गया और लघु सिंचाई परियोजनाएँ, लघु सिंचाई परियोजनाएँ। तो आप मुझे, अगर आपको जानकारी है तो मुझे इतना बता दीजिए कि वृहद सिंचाई परियोजनाओं का कितना हेक्टेयर क्षेत्रफल में अगर उस वहाँ सिंचाई सुविधाएँ होती है तो उसे वृहद सिंचाई परियोजनाएँ कहा जाएगा, मध्यम कितना कहा जाएगा, और फाइनली आपका लघु सिंचाई परियोजनाओं के लिए कितना हेक्टेयर क्षेत्रफल में सिंचाई व्यवस्था होता है उसे कहते हैं, ये मुझे बताइए। और नहीं जानते हैं तो आप यहाँ पर देख लीजिए, अगर 2000 हेक्टेयर तक, 2000 हेक्टेयर तक भूमि का, भूमि में, हेक्टेयर तक भूमि में सिंचाई की सुविधाएँ होती है तो उसे लघु सिंचाई परियोजनाएँ कहते हैं। 2000 से लेकर 2000 से लेकर 10000 तक, ठीक है, हेक्टेयर तक अगर सिंचाई सुविधाएँ उपलब्ध होती है तो उसे मध्यम सिंचाई परियोजनाएँ कहते हैं। और 10,000 से ऊपर, 10,000 हेक्टेयर से, हेक्टेयर से ऊपर अगर सिंचाई की सुविधाएँ हैं तो उसे वृहद सिंचाई परियोजनाओं में शामिल किया जाता है। तो कई बार रेंज भी यहाँ पे पूछ देता है, ध्यान रखना। तो भारत में हम क्या कर रहे हैं, भारत में हमारे जो कृषि सुधार में हमने ये भी प्रयास किए कि भारत के जो किसान हैं, कृषि क्षेत्र है, वहाँ पर सिंचाई के पर्याप्त विस्तार हो सके, इसलिए हमने विभिन्न प्रकार के वृहद, हमने यहाँ पर जो है बाँध की व्यवस्था करना, नहरों की व्यवस्था करना, ताकि आसपास जो एरिया है, भूमि जो एरिया है, वहाँ पर सिंचित एरिया बढ़ सके, इसके लिए सरकार ने प्रयास यहाँ पर किया है। छत्तीसगढ़ की हम बात करते हैं तो यहाँ पर भी जैसे महानदी हम बात करते हैं, इंद्रावती, इंद्रावती जो नदी है उसका जो दायरा है, जो अपवाह तंत्र के चलते जो सिंचाई के विस्तार हो रहा है, हम उनकी बात करते हैं। बोधघाट परियोजना आपने सुन रखा होगा, ठीक है, यहाँ हम देख रहे हैं इसके लिए बांगो जो परियोजना है, तो उन परियोजनाओं से काफी बड़े स्तर पर सिंचाई सुविधाओं का विस्तार यहाँ पर हुआ है। फिर साख उपलब्ध कराना, साख का मतलब होता है ध्यान रखना एक तरह से किसानों को ऋण उपलब्ध कराना, और ऋण भी तीन तरह का होता है, अल्पकालीन ऋण, मध्यमकालीन ऋण और आपका दीर्घकालीन ऋण। तो तीन तरह के ऋण होता है। और प्रॉपर जो है किसान जो है बिचौलियों के माध्यम से साहूकार है, ठीक है, इनके तक जाके ऋण ना ले, बल्कि संस्थागत ऋण ले सके सहकारी बैंकों के माध्यम से, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों के माध्यम से। ये प्रयास सरकार यहाँ पर कर रही है। और इनके लिए डिफरेंट टाइप्स क्या है, हमने कोऑपरेटिव बैंक बनाए हुए हैं, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक बनाए ताकि किसान संस्थागत तरीके से ऋण ले सके, जहाँ पर कम ब्याज दरों पर, ठीक है, उनको ऋण यहाँ प्राप्त हो सके।
तो आपको जानकारी होगा कि भाई भारत में जब भी चुनाव होता है या लास्ट में छत्तीसगढ़ में चुनाव हुआ तो सरकार ने पहले से घोषणा कर रखा था क्या कि हम किसानों द्वारा लिए गए अल्पकालीन ऋण क्या करेंगे, माफ करेंगे। अभी फिर से क्या कर रहे हैं, अभी नया जो चुनाव कैंपेन चल रहा है, चुनाव चालू हो चुका है, इसमें भी फिर से किसानों को ऋण माफ करने की बात उठ रही है। तो यहाँ पर आप जान लीजिए साख यानी ऋण जो कितने प्रकार के होते हैं, तो साख की, साख के प्रकार कृषि, कृषि, कृषि साख यानी क्रेडिट या आम बोलचाल में ऋण कह देते हैं, आम बोलचाल में किसानों द्वारा लिए जा-, लिए जाने वाले ऋण के प्रकार, के प्रकार ये भी होता है आपका तीन प्रकार का होता है जी, ध्यान रखना कितने, तीन प्रकार का ये होता है। पहला जो प्रकार है उसको हम बोलते हैं, ठीक है, दीर्घकालीन, दीर्घकालीन ऋण होता है। फिर होता है ध्यान रखना मध्यमकालीन, और फिर होता है आपका अल्पकालीन ऋण। क्या होता है, अल्प, अल्पकालीन ऋण। तो कितने हो गए, तीन तरह के ऋण हो गए। तो अभी जो किसानों का छत्तीसगढ़ में ऋण माफ किया गया था तो कौन से किसान थे, तो अल्पकालीन वाले किसान थे, ध्यान रखना। तो ये जो ऋण होता है कितने महीने के लिए, तो भाई ये पंद्रह माह तक के लिए, पंद्रह माह तक के लिए ऋण होता है। ये होता है पंद्रह माह से लेकर, पंद्रह माह से लेकर पांच वर्ष तक के लिए किसान यदि अगर ऋण ले रहा है, कृषि कार्यों के लिए ले रहा है, तो उसको हम बोलते हैं मध्यमकालीन ऋण कहते हैं। जहां अल्पकालीन ऋण जो होता है उन्नत किस्म के बीजों को खरीदने के लिए हो सकता है। मध्यमकालीन जो है कुछ क्या है, कुछ कृषि उपकरण के साधन लेने के लिए हो सकता है। और फिर होता है वृहद, वृहद जो अवधि का ऋण होता है, दीर्घ, सॉरी, दीर्घकालीन जो ऋण होता है ये पांच वर्ष से लेकर, ठीक है, पांच वर्ष से लेके मोटा मोटा आपको बीस वर्ष के अवधि के लिए होता है, जहां किसान अपने भूमि का विस्तार करना चाहता है, तो भूमि का विस्तार करना चाहता है उस पर्पज से लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या है, उपकरण, कृषि उपकरण के लिए होता है। अब यहाँ पर बेसिक कह सकते हैं जो छोटे मोटे बीजों के उन्नत बीज है उसके इस्तेमाल के लिए यहाँ पर होता है। तो ये छोटे छोटे देखने से लग रहा है, छोटे छोटे चीजें देखने से लग रहा है, लेकिन यही सेंटेंस बना के जब पूछता है, इसी को सेंटेंस बना के पूछता है, तो वहां पर मामला हमारा बिगड़ जाता है। तो हर चीज को आप पढ़ रहे हैं, भले आप वनडे एग्जाम के लिए पढ़िए, चाहे सीजीपीएससी प्रीलिम्स से पढ़िए, चीजों को बहुत ही अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, उसको सारे आयामों को आपको समझना यहाँ पर पड़ेगा जो है, ठीक है। अब आते हैं, आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। तो नेक्स्ट आइए, इसके बाद आता है जी, नेक्स्ट आता है समर्थन, न्यूनतम समर्थन मूल्य। कीमत को किसानों द्वारा उत्पादित जो फसल है उसके कीमत को भी हम वाजिब दाम पर खरीदे, इसके लिए सरकार ने उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ में पहली बार न्यूनतम समर्थन मूल्य कॉन्सेप्ट लेकर आता है। कब लाया? तो पहली बार आया था, ध्यान रखना, उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ में पहली बार कॉन्सेप्ट आता है न्यूनतम समर्थन मूल्य का। पिछले क्लास में बात कर चुके हैं। और सबसे पहले कौन सी फसल के लिए? तो गेहूं के फसल के लिए इसको लाया गया था। और आज के डेट में लगभग कितने बाईस फसलों के लिए क्या होता है, न्यूनतम समर्थन मूल्य जारी किया जाता है। और एक साल में दो बार, एक बार खरीफ फसल के लिए, एक बार रबी फसल के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य जारी किया जाता है।
फिर अच्छी भंडारण व्यवस्था करना, यानी किसान जो उत्पादित जो फ़सल है, उस, उस उत्पादित जो फ़सल का हम क्या करें भाई, ऐसा हमको जो क्या है, भंडारण गृह उसको देना है, शीतल शीतल गृह हमको देना है, ताकि उनके फ़सलों को लंबे समय तक क्या सुरक्षित वहाँ पर रखा जा सके। ठीक, तो ये सब बातें आपको यहाँ पर आता है, रिपीट हो चुका है यहाँ पर, ध्यान रखना। तो ये हमने सामान्य अन्य कुछ सुधार यहाँ पर देखने का हमको मिलता है। तो यहाँ पर चूँकि आपका स्पेसिफाइड हम मंडी भर्ती परीक्षा की हम बात करें, ये ये टॉपिक केवल मंडी भर्ती परीक्षा तक नहीं है, कोई भी सीजीपीएससी या व्यापम परीक्षा तैयारी करता है और भारतीय अर्थव्यवस्था उसके सिलेबस का हिस्सा है, तो निश्चित रूप से उन सबको इस लेक्चर को देखना चाहिए। अगर वीडियो यहाँ तक हम बात किए हैं, आप जो पढ़े हैं वो समझ में आ रहा है, तो बिल्कुल सकारात्मक अपना कमेंट जरूर दीजिए, जो है कुछ बदलाव की बातें होंगी तो वो भी हमको यहाँ पर बताइए। जो है आज इस लेक्चर में ऑब्जेक्टिव नहीं है, आज इस लेक्चर में ऑब्जेक्टिव नहीं है, इसलिए इस लेक्चर को हम यहाँ तक रोक रहे हैं। अगला जो लेक्चर होगा उसमें हम बिल्कुल बात करेंगे, टॉपिक के साथ साथ ऑब्जेक्टिव भी हम डिस्कस करेंगे। यहाँ मैं बता देना चाहता हूँ जो मंडी भर्ती परीक्षा का जो कोर्स चल रहा है मात्र 499 में, ठीक है, 499 रुपए में आपको चार सब्जेक्ट मिल रहा है। पहले केवल तीन था, एक अपना एक्ट है, मंडी एक्ट है, दूसरा क्या है, इंडियन इकोनॉमी है, इंडियन इकोनॉमी है, ठीक है, फिर तीसरा था इंडियन एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर। तो एक हो गया अधिनियम, मंडी भर्ती अधिनियम है आपका, कृषि उपज मंडी अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, फिर भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय कृषि, तो 33 नंबर आपका 10 नंबर, फिर आपका 10 नंबर, तो टोटल तिरपन नंबर यहाँ पर। प्लस अब इसमें और एक चीज आपको मिल रहा है वो है करंट अफेयर्स के लेक्चर भी, करंट अफेयर्स के लेक्चर भी अब आपको यहाँ पर मिल रहा है। तो ध्यान रखना, मात्र चार सौ निन्यानवे में आप इसमें पार्टिसिपेट करके अपने तैयारी को बेहतर यहाँ पर कर सकते हैं। ठीक, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।